आज के दौर में सरकारी नौकरी पाना मतलब बहुत मुश्किल काम है। इसी के साथ ग्रामीण परिसर में रहने वाले छात्रों को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। साथ ही गरीबी और शिक्षा का अभाव होने के कारण उन्हें मार्गदर्शन करने वाला भी कोई नहीं होता। इसी कारण बहुत से छात्रों का नुकसान होता है और वो शहरी छात्रों की तुलना में कमजोर दिखाई पड़ते हैं। परंतु हमारे समाज में आज भी सहज हाथ से सहकार्य करने वाली संस्थाएं मौजूद है। कर्मयोगी फाउंडेशन इस संस्था ने इकतालीस छात्रों को आवश्यक किताबें प्रदान की है जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, ताकि वे परीक्षा में पीछे पड़े बिना शिक्षा का मार्ग प्रशस्त कर सकें। कर्मयोगी फाउंडेशन एक सामाजिक संस्था है जो कि कर्मों के सिद्धांत पर काम करती है, न कि बोल बच्चन के सिद्धांत पर। दिसंबर में बाबा साहेब आम्बेडकर का महापरिनिर्वाण दिवस और संत गाड़गे महाराज का जन्मदिन था, इसलिए उन्होंने इस महीने को सेवा का महीना बनाने का फैसला किया। कर्मयोगी गाड़गे बाबा और डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर दोनों ने गरीबों का दौर गुजारा था। समाज को शिक्षा के लिए बच्चों की मदद करने और उन्हें बड़ा बनने के लिए संदेश दिया था। एकजुट होने, संघर्ष करने, अगर भूखे रहने का समय है तो इसे आने दे, लेकिन एक किताब खरीदे और अध्ययन करे। इन दो महापुरुषों के विचार को साथ कर 10 दिसंबर को सुबह 10 बजे से 11 बजे तक मेट्रो चौक बुटीबोरी में प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले 41 छात्रों को दस हजार रुपए की मुफ्त प्रतियोगी परीक्षा की किताबें दी गई। छात्रों ने इस पहल की सराहना की। ये पुस्तकें हमारे भावी जीवन में हमारी मदद करेगी। इस आयोजन को सफल बनाने के लिए कर्मयोगी फाउंडेशन के अध्यक्ष पंकज ठाकरे, मार्गदर्शक तुलसीदास भानकर, विजय डोंगे, वर्षा पारसे, प्रीति कोल्हे, प्रवीण ठाकरे, शिवराज बिलासवर, नासिर शेख, शरद काबड़े, वैशाली महुलकर, दुर्गा भरंकर, संगीता, नितिन सोनटके, सचिन वानखेड़े, सुनील विश्वकर्मा, धनराज मोदक, वैभव डोंगे सभी ने कड़ी मेहनत की।